हलो व्यूवर्स, नमशकार, आदाप, सस्रीयकार, मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्ट स्नीहल राए और आप सभी का तहे दिल से स्वागत करती हूँ आपके अपने शो में जहां आपको मिलती है धेर सारी नॉलज, पॉजिटिविटी एन अवेरनेस जी हाँ, इशो का नाम है होमियोपाथी, अनोनी पाथी विल दोस्तो, होमियोपाथी एक ऐसा इलाज है, एक ऐसी स्ट्रीम है जहां पर अनोनी टाली जा सकती है बिमारी को जड़ से उखाड फेका जा सकता है, वो भी सुरक्षित तोर पर दोस्तो, आज हम बात करेंगे किड्नी डिसॉर्डर की दोस्तो, किड्नी हमारे बॉड़ी का एक बहुत ही इंपोर्टन्ट ओर्गन है लेकिन इस ओर्गन की हम देखभाल कैसे करें, हमें पता ही नहीं होता सर्वे तो यहां तक कहता है कि किड्नी डिसॉर्डर पांच गुना हमारे देश में बढ़ चुका है तो खत्रे की गिंटी तो बच चुकी है दोस्तों जानते हैं इसी किड्नी डिसॉर्डर के बारे में डीटेल में एक्सपर्ट से वेल ही जानते हैं जिन्होंने अपने तीस सालों के अनुभाद्वारा क्लासिकल होमियोपैथी और मॉडन कॉंसेप्ट को कॉलाबरेट किया और अपनी रेवलूशनरी रिसर्च से इजाद किया ट्रीटमेंट का बायो साइको सोशल मॉडल जिसकी हेल्प से आज इनॉपरेबल और लास्ट टेज कैंसर सहित कई जटल बीमारियों से जूज रहे लोगों को नया जीवन मिला है अपनी अद्भूत रिसर्च के लिए इंटरनाशनल कॉन्फरेंसेज में सम्मानित डॉक्टर अनसारी को अब तक अनेक आवार्ड से नवाजा गया है डॉक्टर अनसारी का एक ही मिशन है खतरनाग बीमारियों के आतंग को चुनौती देना और लोगों को एक सफल इलाज उपलब्द कराकर उन्हें स्वस्थ खुशाल जीवन देना वेल दोस्तो आज डॉक्टर अनवर अमिर अनसारी जी हमारे बीच यहां मौजूद है तो चली जानते हैं किड्नी डिसॉर्डर के बारे में खुद उनी से है नमस्कार डॉक्टर अनवर साहब हलो कैसे आप बहुत बढ़ी है वेल थांक यू सो मच पॉर कमिंग यह आपने इतना अपना कीमती समय हमें दिया उसके लिए शुक्र गुजार हुए थांक यू पर इन्वाइटी वेल दोस्तो आज हम बात करेंगे किड़नी डिसॉर्डर के बारे में ऐसके लिए बस आपको फोन उठाना होगा वर नंबर डायल करना होगा नंबर की सारी डीटिल्स आपके स्क्रीन पर लगातार फ्लाश हो रही है तुरंट कौल कीजे वेल इसे के साथ डॉक्टर साहब मैं आप से पूछना चाहूंगी कि किड्नी हमारे शरीर में बहुत ही महत्वपूर्ण ओर्गन है बट इग्जाक्ली इसका इंपोर्टेंस क्या है और किस तरीके के डिसॉर्डर्स किड्नी के हो सकते है शरीर में सबसे परे सब्येगे साथ किड्नी क्या है काम क्या है हमारे किड्न जो फंक्षण जो है इस控PS काम है जैसे बगन्दर्रशन प्लांट में आप प्लाइशी को निकालते हैं और सहसते हैंगे में बेढ़्या हुदकी यचा रहलते हम से कर रहते हीर गNew और विखान किदनी सावगा मैंने काल? एक बढ़ पड़ और wird अधिया विडनी त피ो इसके अलबाब किदनी पहते हैं पर एक्जामपल, हून बनाना, यह किड्नी का इपॉरंट फंक्शन है, तो और भी फंक्शन लेकिन में जो फंक्शन है, कि जो गंदगी को साफ करना, पर अच्छी चीजे को अंदर रखना, अच्छा, और डिसॉर्डर्स के बार में, अगर आप हमें बता सके किस किस तरीके क जो आप किस to किस चीजे किस धिजे किस किस रिखना ज्क ओम्लिपलाब्मित् görün Pink में अप्लमिपलांधि को सकते हैं और स्टोने हो कि अज़ पर चाहर के बार में डेफिनिटली बात और आगे बढ़ाएंगे लेकिन फिल्हाल वक्त हो चला है हमारे पहले कॉलर का तो अगर आपकी जाज़त हो तो तो आज का पहला को आपका स्वागत है क्या मैं जान सकते हूं अपका नाम क्या है और आप कहा से बोल रहे हैं मेरा नाम दोजेट शिंग है अगवालिया नग्सिदेश के बोल रहा हूं अभी आपकी बात हो की डॉक्टर अन्वर सहाब से आप उनसे सवाल पूछ सकते हैं जी फर्माईगे ताफ मेरे ताफ मेरे तीचे के तरफ बर्द हो जी एप इस पुछे के अपने दौना तरफ त अजी और गॉक्ति कर काई जी फिछी है कुछ देखे अ कमर जएते हैं जी जिएJ बट बड़क है क veterans के बड़ जय आपकोन अई सiblवी 색깔 को मसंकल कर लों सकता है जी यह को जैए तू सब्टर से हो सकता है और बहुत दीगर बज़र फाओ जिए फज है जिनके वईसे कमार का तो अगर आपका बैक पें पाइन या मस्ट लेडिय अगर है तो वो एक चीज अगर हो गई लेकिन अगर आपको आपका जो क्योंकि अब यह कीड्नी का चल रहा है अगर आपका सवाल इसके तालुक से है तो मैं बता दूँ कि कीड्नी के परावब्लम के अंदर भी कमर में दर हो सकता है अगर किड्नी का ऐसे अगर है तो बहुत का फोटा है और की जिए आपका पाल्पेबल यानि बहुत होने के चांसे तो यह अगर चीज का प्रेशार करके पर पढ़ता है तो एक वज़े तो यह बन सकते है कि कमर के दर्द की लेकिन यह रहर होता प्रद्धिक यह जातार भी उप्रोल्म में बड़ल्म होता है… मस्कुलेस्कृटर्ट डिजौटर्ट डिजौडर्ट के बड़ल्म को अगर आपको ज्ङनना पड़ेगा… कहिंने नहीं दू रखिर ऑपको जेंज़ थो deep नहीं है yak में गड़爬 के कईउ और गडिल्य।, नहीं में वक्त ये न तो अगर आपको और कुछ की शिकायत नहीं है उई जो गदने सुजन नहीं, जब शुजन कोई तकव्लीप नहीं है जी जी तो आपका primary problem जो है musculo skeletal problem है spine से जोड़ा हो या उसके muscle से जोड़ा हो तो आप जो है एक बुनियारी जो टेस्ट होते हैं एक से पगरा लीजिए वस्से आपको अंदाज होगा कि भई का इस्ट्रक्चर में को प्रालम तो नहीं है तु सबस्क्राइब करें पर भी तु सीह को तो सबस्गार कुछा वी जो को अबिः Megataiser सिएगा संद्र यह ऑल में, इस दुछ बढ़ा श्की जो उच्श्ट का थो लुके फेलिए इस्ट्रक बात-पर ने उब उत खीजे तो आपको सवाल करेंगे और कुछ पूछना चाहते हैं? अबसर ये पूनाइ, इसके खान पान को वजे से खान पान? ये खान पान पान जो आपको बताया जाएगे वे आपकी बीमारी क्या होती है मैंने आपको कहा का बैकक तो एक जनरल चीज एक पर ज़ए उसे मालम करना पड़ेगा किद्नी एक देजाएगो, किद्नी गरहोगा तो इसके खान पान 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 फोगे अगर मस्क्र?- शकरिश्य गान को लोगँ अगर टीजो के पाना नोग होगा बचए निक पसार कपने के बाद में जो हम जो ऑसके हैसाब से आपको को टीटमेंट बदा-सकते हैं कर दे सकते हैं आप जो बुनियादी टेस्ट कर वा लिए उसके लिए तैंक यू सो मुझ फॉर कॉलिंग अस्या थैंक विल दोस्तों इस शो की शुरुवात में मैंने आप सभी से कहा था कि लापरवाही की वज़े से ही या फिर कह सकते हैं कि अवेरनेस ना होने की वज़े से किड्नी डिस ओरडर में किड्नी डिसॉर्डर की जो तादाथ है वो पाच गुना बढ़ चुकी है अगर आप लोग भी उसी पाज गुना का हिस्सा नहीं बनना चाहते हैं और आप अपनी सेहत का खयाल रखना चाह है तुरंत कॉल कीजिए और जानिये एक्सपर्ट से याने हमारे डॉक्टर अन्वर सहाब से कि एग्जैक्ली सेहत्मन जिंदगी का रास क्या है वह इसे के लिए आपके टीवी स्क्रीन पर दिये गए हैं नंबर्स आपका भी भी उस पर कॉल कर सकते हैं दॉक्टर अन्वर सहब एक बात पूशनी थी मुझे जब यह सिंटम्स बढ़ते हैं तो जब लास्ट टेज तक पहुँचते तो किड्नी ट्रांस्प्लांट की बात आती है जी पहले तो डालेसिस की बात आती है तो दोक्टर साहब मेरे यही सवाल है एग्जाक्ली किढ्नि ट्रांस्पलंट क्या होमी गाथिकी की लाइन एफ ट्रीटमेंट से रोका जासकता है अवाइड कर एक रुडियार हम अड़ के जाए और रौक सकते हैं लिकिन अगर ट्रांस्पलंट की बोला तो मतलब कि यह चार कई नोलताइग जब पूली वेकी करव और की अगल स्थाफ जबुम्ल dalths ग ज़ती हाँ प्ली वेकी किल्द में चाहलेश आधे बैर मिन च्क प। जान आगे रखेंगे लेकिन रखेंगे सममय हो ज़ एंग्ले Kirby 2006 ऋज़गी जाहाँ किल्म कई Dort अबिशेग जी अभी मैं आपकी बात कराने जारी हूं दॉक्टर अन्वर सहाब से आप अपना सवाल उन से पूछ सकते है जी फर्माएं क्या सेवा कर सकतो आपकी मैं अपने वजन के बारे में जाना जाता हूं जी सर मैं मेरी ओन पुंपिस आपकी हो गई जी और मैं मैं खान अच्छय हो जिस का छी हो तो से जागी मैं मैं एक अच्छय ह प्रषी में मैं इसको जाब देता हूं आजी मैं जाब देता हम आज बेह म्होटापे जाँ कोषिश करियां है Ton size करने के लिए कोशिश कर है और आपका मसला 맞े प्र बरता नहीं Barbara nesse, मैं अंडर्वेट hommes ढार यह यह उप्छार माँ तो आप नार्मल वेट पुट नार्मल वेट से अच्छाल शुट है देखिये एक शरीट के क्रीया में ऐसा हो रहा है आप खाना खा रहे हैं और आपको नहीं लग रही है वजन बढ़ता केसे अगर आप इंटेक आपका रहेगा बॉडी पढ़े गिया आपकी रिपेर के अंदर जो जेसे ग्रोथ होती है तो आपके मसल्स और बोन्स और टीशुस सब बढ़ने चाहिए में अपका मेल्टपॉलिजम बढ़ना चाहिए आपका जो आप खाते हैं तो आपके शरी को लगना चाहिए आपके केस में यह नहीं हो रहा है इसके लिए आप जो भी खाने के अच्छा खाने बावजूद यह आप आपका अंडर्वेट है तो मतलब यह है कि आपको एक कोई बेशिक डिफेक्ट है जिसे हम माहिजमेटिक तोर पर होमेपति में कहते है कि टूबर कुलर माहिजम के यह साफ से आपको यह अंडर्वेट है पहले क्या पहले आपके हिस्टि में आपको खुद को या फैमिली में करके Dept curious का यह पर यह क्या आपको टी-बी का कुई असर रह रहा है फैमिली में चिन्रत है और पर यह तो वज़न नहीं बढ़ता ए तो ऐसा टो बड़ रेता है प्वालिश लए जरूर नहीं कि आपके अंदर हो जरूर नहीं कि आपके अंदर हो रक्षोप Reporting Which Tell-may बेर्ट होने के बाउजूद होता है आपकी एक्टुवेटिटी बोट सुएच होगी 35 काम काड में energy level अच्छा होगा औि अंजिल दू कि हम डोग जब MAYORज़म की बात करें हैं जिवर्परय माईज़म में शी होता है कि बाइ एनर्जी रेती है लिकिन लगता है लिकिन लगता है वजन नहीं भड़ता है लिकिन लगता नहीं दू है जिए वक्तेर इसकी दवाईयां हमेपती में मौझूद है जो कि इस टेंड को निकाल सकती है अजब वो रवाइका इस्तेमाल करें तो आपकी भूग भी नबढ़ सकती है आपका वेज बिगन होगा और वेज हो सकता है इतना गेन आपका हो जाए आपके रग्षा बस कीजिए बुट हो गया इस हद तक भी जा सकते हैं तो ये बिलकुल क्यूरिबल है हमेपती में और फाइदा इसका आपको होना मुंकिन है आप जो है यहां पर हमसे सब्बर कर सकते हैं हमारे तफसील ले सकते हैं एक बार कभी बांबे आ जाईए हम डिटेर ले लेंगे आपका उसके इसाब से हम द तो इलाबाद में भी बहुत सारे उन्होंती डौक्टर जाच्छे उनको दिखाईए उनसे संबर कीजिए अगर वहां से कुछ निए तब फिर हमसे संबर कीजिए ऐसे भी कर सकते हैं थांकियू सो मज अभिशेग जी फो कॉलिग अस विल दोस्तों इस शो की शुरुआत मे वह पाच गुना बढ़ चुकी हैं अगर आप लोग भी उसी पाच गुना का हिस्सा नहीं बनना चाहते हैं और आप अपनी सेहत का खयाल रखना चाहते हैं तो कोई भी समस्या चाहे वह किड़्िट से जूड़ी हो या शरीर के किसी भी अंग से क्यों न जूड़ी हो एक्सपर्ट की सला लीजी और उसके बाद में ही कोई कदम उठाए इसी के लिए तो हम यहाँ पर मौजूद है डॉक्टर अन्वर सहाब और उनकी पूरी टीम हमेशा आपकी सेवा में ततपर है तुरंथ कॉल कीजिए और जानिये एक्सपर्ट से याने हमारे डॉक्टर अन्वर सहाब से कि एग्जाक्ली सेहत्मन जिंदगी का रास क्या है तो इसे के लिए आपके टीवी स्क्रीन पर दिये गए हैं नंबर्स आप कभी भी उस पर कॉल कर सकते हैं तांक्यू सो मच्च और इसे के साथ डॉक्टर अन्वर सहाब अब बारी हो चुकी है हमारे सक्से स्टोरी की तो अगर आप इजाजत दे तो किसी खास इंसान की कहानी उन्ही के जुबानी ओक मेरा नाम अन्जली मैं डॉक्टर साप के यहां पे मेरे बेटी के इलाज के लिए आई थी हाइपर एक्टिविटी का उसको प्रॉब्लेम था उसको दो साल से दवाई चल रही थी उसके बारे में लेकिन किदर भी उसको अच्छा नहीं लगा लेकिन डॉक्टर अंसारी डॉक्टर साब के आने से पहले मुझे इंसुलीन था वाटर इंसुलीन और दुसरा मिल्क इंसुलीन ऐसे करके दो दो इंसुलीन तीन टाइम लगता था डॉक्टर साब के आने से बाद मेरे तो इंसुलीन बंदी हो गया दवाई चालू था चासो से उपर था ओकम आके दो कराने का था यहां से यहां तक हिलाने नहीं सकती थी एक बार तो उठा के लेके गए मुझे डिस्पेंसरी डॉक्टर अन्वर साब के हां नाकपड़ा में 15 मिनिट के बाद दवाई मिला दवाई के बाद खुद से चल के मैं घर पे उसके बाद बहुत आरा मैं इसके लिए मैं दॉक्टर साब का बहुत आबारी हो विल दॉक्टर साब किड्नी डिसॉर्डर ये तो अभी मैं काफी हद तक आप से जान चुकी है और हमारे दर्शक भी काफी कुछ जान चुके है लेकिन मुझे एक और बात खाय जा रही है मनी मन में कि अगर कोई लास्टेज पे है या दाइलेसिस तक के भी पहुच चुका है तो होमियोपैती से कितने जल्दी उसका इलाज मुम्किन है या कितना समय अमोमन तोर पर लग सकता है देखे दो चीज मैं साफ का दिना चाहता हूं बीमारिया दो किसम की होती है यह तो होती एक्यूड बीमारी जो कि आती है परवा जिसको परवान चड़ने में सालों साल लगे हुए होते हैं अभी जब सालों साल लगते हैं तो उसके इलाज में भी उतना वक दरकार होता है जिससे किड्नी बीमारी कोई इलाज ही नहीं है सिर्फ हम इंदजार करते हैं कि और किड्नी खराब हो हम डालेसिव डाले तो ऐसे माहुल में अगर कुछ मैंनों और कुछ सालों के इलाज के बाद में अगर आपकी किड्नी की फंक्शनिंग बढ़ती है आप रैलेसिस से हड़ जाते हैं आप आगे आपका बीमारी बढ़कर ट्रांस्प्रांट टक नहीं आता है तो यह बहुत बड़े कामिया भी है अगर उस है इंपॉसिबल है तो आपको आपकी बीमारी की हकी को समझना होगा कि मेरी बीमारी क्या है कब से है कितनी हद तक इसके रिपरकेशन क्या है तो उसके इसाब से हम तार्गेट सेट करते हैं कि हमको यह किसमे क्या करना है तो हुम्यपिति में वह सक्षमता है और हुम्यपित हमारे तमाम दर्शकों की और से एक चीज में आपसे कहना चाहूंगी कि हम वाकी में बहुत खुशकिस्मत है कि आपने हमें इतनी जानकारी दियो और अपना कीमती समय हमसे शेयर किया तह दिल से शुक्रियादा करना चाहती है। विल दोस्तों जैसे कि डॉक्टर अन्वर साहब ने कहा कि उमीद अभी बाकी है, जिन्दगी अभी बाकी है। अगर कोई भी सवाल सेहत से जुड़ा आपके जहन में आ रहा हो और आपका मन है कि आप सला मश्वरा करें खुद डॉक्टर अन्वर साहब के साथ या उनकी तीम के साथ में, तो इसी के लिए हम से संपर्ख जरूर करें। हमारा पता है? हमारा पता है, डॉक्टर अन्वर आमिर्स क्यूरेटिव होमियोपैथी 29x30, पटेल आकेड, फस्ट फ्लोर, केडी टावर 233x234, विलासिस रोड, मॉंबई सेंट्रल 400008, हमारे फोन नंबस हैं, 022-2300-4757, 022-2300-5757, और 9930-950-750, हमारी एमेल आइडी है, dranwaramir.gmail.com, हमारी विब साइट है, www.dranwaramir.com. So well with this, ladies and gentlemen, मैं हूँ आपकी host and दोस्त, स्नीहल राय, चाहूंगे आप सभी से इजाजत, दुबारा आप सभी से मुलाकात होगी, यही इसी शो में, जिसका नाम है, होमियोपाथी, अन्होनीपाथी, एक नए विशे के साथ, एक नए जजबे के साथ में, तब तक के लिए अपना फ्लीज, खयाल रखिये, क्योंकि सेहत है, तो सब कुछ है.